ओमो नमाहिस्वे दुस्तो मेथोन राशी वाले जात्कों का इस चैनल पे स्वागत इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं मेथोन राशी वाले जात्कों के लिए साल 2024 में जन्बरी और फरवरी का महिना किस प्रकार जाने वाला है 2024 के सुरुआती दोनों महीनों की सम्यावधी में आपके जीवन में ग्रहों के माध्यम से किस प्रकार की इस्थतियों का निर्माड होने वाला है किन-किन छेत्रों में उत्सा के साथ आपके कारे बनेंगे और आपको बड़ी खुसखवरी देखने के लिए मिल सकती है और कहाँ पर मिथुन रासी वेले जात्कों को सावधानी बना कर चलने की प्रवल आप सकता रहने वली है ये फलादेश मिथुन रासी वेले जात्कों के लिए ही बनाए गया है और आपकी चंद राशी के उपर प्रभावी और आधारित हैं तो आप इसे इसी आधार पर दिखें इस वीडियो के माध्यम से मिथोन राशी वेले जातकों आपके जीवन के हर पहलो की जानकरी आपको देने वले हैं जैसे आपका करियर और व्यापारिक जीवन कैसा रहेगा आर्थिक जीवन पारिवारिक जीवन प्रेम संबंध स्वास्त एजुकेशन लाइफ और अरंत में हम आपको कुछ विशेश और धार्मिक उपायों के बारे में भी जानकरी देने वले हैं इन दोनों महीनों में आपके जीवन में ग्राहों का किस प्रकार से प्रभाव रहेगा और उसके पश्चाद लाष्ट में हम आपको मिथुन रासी के जातकों के अंदर मौजूद तीन बड़ी कमियों की जानकरी भी देंगे जिसको यदि आप जीवन में 2024 के पहले दूर कर लेते हैं तो आने वले समय में आप बेहतर संभावनाओं का भी निर्माड कर पाएंगे और कम प्रयासों में आप बड़ी सफलता को भी अर्जित कर पाएंगे मिथुन राशी वेले जातकों इस भविश्फल को प्रारम कर रहे हैं उससे पहले बात कर रहे हैं मिथुन राशी की देखें मिथुन राशी भचक्र मंडल की तृती राशी मानी जाती है और बुध से प्रभावित वाय तत्वी राशी मानी जाती है इस रासी वेले जातकों के इंदर चंचलता, बुद्धिमत्ता और वाय तत्तु का प्रभाव होता है तो जिवन में योजना बनाने में दक्ष होते हैं मिथोन रासी वेले जातक कुशाग बुद्धिके होते हैं कारियों की सराहना सुनना इनको अच्छा लगता है महत्वा कंची होते हैं जिसकी वज़ाए से किसी भी फिल्ड में जब ये जाते हैं तो सीर्स पर यानि उचाईयों पर पहुँचने की कोशिस करते हैं मन में भावुकता ज़्यादा होती है और किसी भी बात को बहुत ही जल्दी दिल से लगा लेते हैं मिथोन रासी वेले जातकों के अंदर जीवन साथी के प्रती हमेशा नाकरात्मकता भी मिलती हैं कभी कभी मिथोन रासी वेले जातक जब इनके जनम कुंडली पर बुध का अच्छा प्रभा होता है कुशल राजनी तक जब और समाज के शित्रों में सफलता को विशेश अरजित करने वले बन जाते हैं अपना वर्चस्व समाज में बना कर चलते हैं और मिथोन रासी वेले जातक बुध का प्रभा होने की वज़ा से ही चतुर होते हैं दूसरे के मन की बात को भी पढ़ सकते हैं इस प्रकार की खूबी मिथोन रासी वेले जातकों के सभाव में होती है लेकिन बहुत सारे मिथुन रासी वले जात्कों के जिवन में वर्तमान में कई प्रकार की परिशानिया चल लही है देखें मिथुन रासी वले जात्कों के जिवन में सबसे पहले तो आपके परिवार में नाकरत्मक्ता बनी हुई है दूसरा मिथोन रासी वेले जातकों को संघर्ष बहुत ज्यादा करना पड़ रहा है और परिणाम आपको जिवन में कम या ना के वरावर मिले रहा है दसाम भाव यानि कर्म भाव पर राहु देव की महुजूदगी बनी हुई है उसके बज़र से बहुत सारे मिथोन रासी के जातक परिशान है मिथोन रासी के बहुत सारे जातकों को पिछले समय में ब्रहस्पती और राहु के चांडाल योग के कारण वयवाहिक मामलों में भी समस्याओं का सामना करना पड़ा और सिक्षा के मामले में भी समस्याओं का सामना करना पड़ा परिसान मिथुन रासी के जात्कों के लिए विडियो के लाश्ट में कुछ विसेश और धारमे कुपाईयों की जानकारी देंगे जिसको यदि आप जीवन में ध्यान रखते हैं तो ये समय आपके लिए बेहतर रहेगा और आपको कई परिसानियों से निजात भी मिलने वेला है मिथुन रासी वालों सबसे पहले तो आपको बता दें जनबरी और फरबरी 2024 में आपके कुंडली के उपर ग्रही स्थितिक इस प्रकार की मौझूद है ब्रहस्पती दोनों महिनों में आपके लाब भाव पर रहेंगे सनी देव दोनों महिनों में आपके भागे भाव यानि नाइम थाउस पर गुचर करने वले हैं राहु दसम भाव पर वही केतु देव आपके चतुर्त भाव पर दोनों महीनों में प्रभावी होकर गोचर करने वले हैं उसके साथ आपके पूरे राशी को जो नियंतरित रखते हैं वो बुध्य देव रखते हैं अठारे हैं तारिक तक सुकर देव के इस्थिति आपके चट्वे भाव पर रहेगी और अठारा जन्वरी को सुकर देव आपके राशी के वायवाहिक भाव पर आ जाएंगे सूर्य बुध्य और मंगल ये तीनों प्लैनेट जन्वरी के सुरुआत में आपके सब्तम भाव पर प्रभावी अवस्था में गोचर करने वले हैं और परिवर्तन भी इनका होने वले हैं फरवरी के मद्ध तक बुध्य का परिवर्तन भी हो रहा है अब आई हम आपको बताते हैं कि आपके जिवन में किस प्रकार की संभावनाएं मिलने वली है सबसे पहले आपको जनकारी दे रहे हैं करियर और व्याबसाइक जिवन के द्रिश्टी कोण से ये समय आपके जिवन में किस प्रकार जाने वला है मिथुन रासी वेले जातकों कर्म भाव पर सुभ ग्रहों का प्रभाव लगातार बना हुआ है राहुदिब दोनों महीनों में प्रभावी होकर गुचर कर रहे हैं तो ये समझ आपके जीवन में दोनों महीने आपको मान सम्मान में वृद्धी देने वेले हैं वर्क प्लेस पर यदे आपको जादा दवाव का और जादा तनाव का सामना करना पड़ रहा है मिथुन रासी वेले जातकों आपके जीवन में हर प्रकार की कठिनाईयां आपके जीवन से समाप्त होने वली है अठारह जन्बरी को शुकरदेव आपके राशी के केंद्र में आ जाएंगे सब्तम अभाव पर प्रभावी होंगे ये इस्थिति आपके जीवन में आपको ब्यावशाईक लाव निर्माड करवाएगी और ब्यावपार में नई रण नेतियों को लागू करने के इस्थितिया निर्माड करवाने वली है उसके साथ साथ मिथुन रासी वेले जातकों मंगल का प्रभाव आपके लिए काफी बेचतर है मंगल देव उच्चस तवस्था में फरवरी के महिने में रहेंगे फरवरी के महिने में आप अपने वाड़ी के द्वारा पराक्रम करते हुए नजर आएंगे ये वाड़ी में आपके आवेक काफी ज़्यादा रहेगा इसकी वज़ा से आप जीवन के हर छेत्रों में सफलता अरजित करने वले है उसके साथ साथ मिथुन रासी के ऐसा जात तक जो बरतमान समय में जान विगजान से जुड़े ही वे छेत्रों में काम कर रहे है यदि आप टीचर है, जज है, लॉयर है, वकील है मिडिया शिक्टर में जुड़कर काम कर रहे है कथा वाचक है तो ये समय आपके जिवन में काफी बेहतर रहने वला है मिथोन रासी वलेओं, यदि आपके लिए धन के दिरिष्टी कोंड से जानकारी दिया जाए आपके लाब भाव के स्वामी मंगल देव, आपके सप्तम भाव पर जनवरी के शुरुआज से पांच फरवरे तक प्रभावी रहेंगे लाब भाव पर देव गुरु ब्रहजपती प्रभावी होकर गोचर करने वले हैं तो मिथोन रासी वले जातकों दोनों महीनों की समयावधी में आपके जीवन में आर्थिक मामलों में सांदार लाब की अवसर आपको मिलने वले हैं जो जातक वर्तमान समय में खर्चों की वज़े से परिशान है या कर्ज की स्थतियां आपके जीवन में लगातार आपको परिशान कर रही है यहाँ पर मिथोन रासी वले जातकों को निवेश से तो बचना चाहिए लेकिन कर्जों में आपको राहत मिलने वली है और आपके जीवन में खर्चों से भी आपको राहत मिलने मली है राहू के सुभप्रभाव से आपको बिजनेस के छेत्र में अच्छा फाइदा होने मला है ब्रहस्पति के सुभ प्रभाव से आप अपने जिवन में भौतिक सुखों को भी अर्जित करने में सफल रह सकते हैं परिवार के दृष्टि कोर्ट से यदि आपको जानकैरी दिगा जाए दोनों महीनों की समयावधि में कुटुम्बी जनों का और परिवार के सदस्यों का भरपूर सहयोग आपको मिल सकता है परिवार में सामर्जोस के वर्धी होने बली है जन्वरी और फर्वरी के महीने में गंभीर समस्याईं आपको किसी प्रकार की ज़्यादा दिखाई नहीं दे रही है चेतुर्ट वाउपर केतु देप प्रभावी है तो ऐसे में माता के सेहत को लेकर कुछ समस्याईं आपको मिल सकती है यहाँ पर मिथुन रासी बले जातकों को सजगता वरतने की आवसित्ता रहने वली है उसके साथ साथ मिथुन रासी बले जातकों यदि आपके लिए सिक्षा के दृष्टी कौन से जानकरी दिया जाए विद्यार्थियों के लिए सुकरदेव की अवस्था आपके छठवे भाव पर जन्वरी के महने में अच्छी अवस्था में सुकरदेव प्रभावी है और बेहतर है यहाँ पर मिथुन रासी बले जातकों के जिवन में बेहतर इस्थतिया दिखाई दे रही है उसके साथ साथ मिथुन रासी बले जातकों यदि आप किसी प्रकार के इंटर्वी बगएरा में यदि आप बेठना चाते हैं तो समय आपकी जिवन में आत्म विश्वास से भरा हुआ रहेगा पंच में सुकरदेव अनुकूलता लेकर चल रहे हैं सुब अवस्था में है जन्बरी के महिने में उर्जावान होकर किसी प्रकार के कमपटेटिव एकजाम में समय लित हो सकते हैं तो उसमें आपको सफलता आसाली से मिलने वली है वायबाहिक जिवन के दृष्टि कोहर से यदि हम आपको जान करिदे कुंडली का सप्तम भाव आपका काफी प्रभावी है और जन्बरी के मध्य तक सप्तम भाव पर सूर्य देभ्भी प्रभावी अवस्था में गोचर कर रहे है सूर्य के साथ बुधह और मंगल की उपस्तिती भी है कहीं न कहीं 15 जन्बरी तक आपको वैवाहिक मामलों के लिए मिला जुला प्रभाव मिलने वला है जीवन साथी के साथ आपको सभल कर चलने की आप सकता रहेगी वैवाहिक जीवन में तना तनी सप्तम भाव पर सूर्य की उपस्तिती से होता है इगो की प्रॉबलम जादा होती है ऐसे में मिथोन रासी वेले जातकों को बेहतर इस्तिती निर्मित करने के लिए जन्बरी के मध्य तक वैवाहिक मामलों को लेकर साथान रहना है उसके पशात इस्तिती आपके लिए जादा बेहतर दिखाई दे रही है सबसे बेहतर महिना आपके लिए फरवरी का रहने वला है इसमें आपके सब्तम भाव पर बेहतरी नवस्था कई ग्रहों की सुभ प्रभावी रहने वली है उसके साथ साथ आपके लिए स्वास्ति के दृष्टी कोंड से यदि आपको जानकारी दिया जाए मिथोन रासी वले जातकों सेहत का विचार कुंडली के छटवे भाव से किया जाता है और आपके छटवे भाव के स्वामी बनते हैं मंगल देव और मंगल देव आपके रासी में सब्तम और अश्टम भाव पर प्रभावी अवस्था में रहेंगे यहाँ पर कहा जा सकता है कि मिथोन रासी वले जातकों को जीवन में जन्वरी के महिने में गंभीर समस्याई दिखाई नहीं दे रही है पांच फरवरे को मंगल उच्चस तवस्था में आपके अश्टम भाव पर प्रभावी होगे यहाँ पर आपके आती उच्चसा में आपको वृद्धी दिखाई देगे स्वास्त के मामले में आपको कार करने के कई प्रकार के जुनून की इस्थितियां आपको दिखाई देने वली है मिथुन डासी वले जात्कों को जल्दवाजी में वाहन चलाते समय भी सापधान रहना है मंगल देव का प्रभाव आपके उपर कुछ इस प्रकार से रहेगा कि आपके अंदर हडवडाहट की इस्थिति जादा वनी हुई रहने वली है स्वास्त के स्वामी होकर मंगल पांच फरवरी के पश्षात आपके अश्टमभाव पर प्रभावी होंगे तो फरवरी के महिने में आपको ट्रैफिक नियमों का पालन जीवन में जरूर करना चाहिए मिथुन रासी वाले जातकों को भोज पदार्थों में मिनेरल वाले भोज पदार्थों का ज़्यादा सिवन करना है नियमित दंड वैठक लगाना, योगा भ्यास करना, ध्यान करना, सुर्य नमस्कार करना ये सारी चीज़ें यदि आप करते हैं तो आपको उत्तम स्वास्त मिल सकता है और मिथुन रासी वाले जातकों को नसीले पदार्थ से बचना चाहिए जिसे ड्रैक्स, धूमरपान, सराब, मांसाहर इन सभी चीज़ों से आप यदि बचते हैं तो इस्थती आपको बेहतर दिखाई देने वली है ये सभी चीज़े मस्तिसका और तंत्रिका तंत्र के उपर बुरा प्रभाव डाल दी है इन सभी चीज़ों से आप बचने का प्रयास करें अब हम आपको बता रहे हैं कि मिथुन रासी वले जातकों को इस समय अंतराल में क्या धार्मे कुपाई काम करना है सबसे पहले तो मिथुन रासी वले जातकों के अंदर मौजूद तीन नाकरात्मकादतों की जानकरी भी अब हम आपको देने वले हैं सबसे पहला व्यर्थ के खर्च मिथुन रासी वेले जातक ज्यादा करते हैं व्यक्तिके जीवन में खर्चों की वज़ा से आपका आर्थिक समन्बे बार बार गड़वड होता है ऐसे में मिथुन रासी वेले जातकों को जिवन के हर छेत्रों में बहतर इस्थितिया निर्मित करने के लिए खर्चों पर नियंत्रन बना कर चलना चाहिए दूसरा मिथुन रासी वेले जातकों के अंदर किसी भी व्यक्ति के लिए छल कपट का भाव तो नहीं होता है उसके वावजूद भी इनकी जो भासा होती है खुली बोली होती है इसकी वज़र से सामने वाले व्यक्ति इनका गूप्त सत्रू बन जाता है मिथोन डासी वाले जात्कों को ऐसी वाणी का प्रयोग करना चाहिए जो मिठी हो और नाप तोल कर बातों को व्यक्त करना बेहतर रहेगा यह आपकी कमी है कि यह मिथोन डासी वाले जातक अपने जीवन में बातों के फ्लो में समने वाले व्यक्ति कमीयों को भी बोलने की छमता रखते हैं इसकी वज़े से आपको जीवन में नुक्सान होता है और तीसरा मिथोन डासी वाले जातकों के सभाव में चुकि वाई तुत्व का प्रभाव है तो कई कारियों को एक साथ करना चाहते हैं बिना विचारे ही कारे को करने लगते हैं तो मिथुन नासी वाले जातकों यदि आप बेहतर इस्तथी निर्मित करना चाहते हैं, तो अपने जीवन में हर कारे को योजना बना करें, हड़ बड़ा हट में जीवन में डिसीजन ना लें, तो इस्तथी जादा बेहतर रहने वाली है। इमानदारी के साथ यदि आप काम करते हैं और अनुभवी लोगों की राय को लिकर यदि आप जीवन में चलेंगे, सौट कट यदि आप जीवन में अपनाने से बचते हैं, तो आप अपने जीवन में सर्व स्रिष्ट सफलता हर्जित करने में सफल रहेंगे, इससे आपको प्रकार के फायदे होंगे, अगर आपके लिए धार्मी कुपाई की जनकारी दिया जाए, आपके रासी के जो स्वामी हैं वो बुध हैं, यदि आप बुध को बलवान करना चाहते हैं, तो आपको रोजाना हरी मूंग का सेवन करना चाहिए, उसके साथ साथ मिथुन रासी बले जातकों को सिवलिंग और जलाविशे करना और भगवान शंकर के मंत्रों का जब करना बेहतर रहेगा, यदि आप महामृतुंजा नामक मंत्र का जब करते हैं, ओम त्रेम भगम यजा महे सुगंधि पुष्टि वर्धनम, उर्वारुकमी वबंदनात, मृत्तोत, मोक् इस मंत्र का यदि आप जब करते हैं, तो आपके मन में एक आगरता में बृध्धी होगी, किसी भी कारे को कर रहे हैं, उसमें आपको आसाली से सफलता मिल सकती है मिथुन नासी वले जातकों, यदि आप बहतर इस्थतिया निर्मित करना चाहते हैं, तो जनबरी और फरवरी के महीने में, जो मंगल की इस्थति है, वो आपके अश्टम भाव पर फरवरी में प्रभावी हो रही है ऐसे में मंगल बार के दिन, यदि आप गौसाली में जाकर हरे चाहरे का प्रवन्द करते हैं, तो इस्थति आपके लिए बेहतर रहने वली है उम्मिध है जानकारी, मिथुन नासी वले जातकों को बेहतर लगे साल 2024 आपके जीवन में बेहतर रिस्थतियों का नर्मार करें, इसी कामनाओं के साथ मैं अपने वाड़ी को विराम देता हूँ उम्म नमा शुवे